अब डॉक्स की किलिंग के वाली फौक देखते हैं देखिए ये हदीस है बा lot लोग आधी बात थे लोगों को आधी बात बताते क्यों कि बताना है तो पूरिजग नहीं पताते हैं आधीबात क्यों बताना है अगर एक हदीस मिल सकती तो उसके आगे कि दुसी प्री सी करवाया के हदीस यहाँ पर है अमरा बेक गत्लिल किलावी नभी सिल्दाओं ने हुकुम दिया कुत्तों के गत्ल करने का इल्ला कल्बा सैदिन और कल्बा माशियतिन सिवाई जो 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 शिकारी कुता है और जो लाइफ स्टॉक हो या जानवरों को संभालने के लिए जो कुत होंगे कि नभी सिल्दाओं ने हुकुम दिया था लेकिन फिर क्या हुआ उसके आगे की हिसमें जो दिन विए किलिए किलिग जो आगे है नभी सिल्दाओं तो तुम्हें चाहिए कि सिर्फ जो जेट ब्लैक कुटा है जिसके पर दो डॉट्स होते हैं एक रैटाइक का कुटा होता है उसी को गतल करो वो शैतान है बाकि जनरल जो था एक टाइम के लिए था फिर मना कर दिया अब आपको इस समझना है कि एक सिच्वेशन होती है जिसक देखिए क्योंकि महमद صلی اللہ सम्झे ने कहा कि हराम के महरिब जो होता है जो एहराम के हालत में जो आपको पता है हच करने जाते हुम्रा करने आते हैं तो मसलिम से एहराम पहनते हैं उसके अंदर किसी भी ताइप की क्रीचर को मारने की जाज़त नहीं होती खुर्बानी कर जो रेबिट कुता होता है जो रेबीज वाला कुता होता है जो हामफुल कुता होता है उसके तालुक से महमद صلی اللہ सम्झे ने कहा कि उसको उसके तालुक से कहा तो अब ये रेबिट कुते को मानने के बारे में कहा गया है और आपको पता है कि कोई अगर कहे इस से कि भी ज सिंदर क्या wisdom थी वो कुटों में क्या problem था क्योंकि हम देखते हैं कि यहां पर आगे जाकर यह जो खास किया गया कि यह time के कुटों को मानना है तो वो कुट्ते हैं कुछ तो ऐसी बात है 행복 क lavorätter गहाए जानता है कि क्या वजा थी पिलाने खाके तो अस्यास्व का पर इस चीज़ ने जब सिखाया गया, तो क्या उसमका कतल कर देना सिखाया जाएगा, आपको सुचना चाहिए लेकिन क्या आपको पता है, कि आज जो हमारी कंट्री के अंदर जो कुतों के प्राउब्लम को अड्रेस नहीं किया जा रहा है, उसका क्या रिजल्ट है, रिजल् 1.7 crore dog bites एक साल में हर साल average 1.7 crore यहने 1.70 लाक लोगों को उत्ते bite करते हैं हर साल इंडिया के लिए और आप देखूंगे कि यह इसके इने report केंदा यह World Health Organization की report है इसके इने आया है कि दुनिया में जितने लोग बेवीज से मरते हैं उसमें से 36% 36,000 इंडिया में मरते हैं 36%, 36% इंडिया में मरते हैं और कितने तकरीबन 55,000 जो टोटल मरते हैं उसमें से 18-20,000 इंडिया से मरते हैं रेवीज के यानि कि आपको नहीं रगता है कि हमारी population जो है दुनिया का कितना percentage है लेकिन हमारा share जो है रेवीज के अंदर बहुत बढ़ा है क्यों है इसा अज़र सोचनल चीम लोगों को और अकसर जो होते हैं जो छूटे बच्चे और आप cases लेखोंगे ये रेवीज की cases ये तो है अभी आपको assault के कैसे cases मिलेंगे कि पूरे-पूरे छूटा बच्चा है बच्चे को आके pack of dogs इन अटैक किया उसका कतल कर दिया मतलब वो बच्चा मारा गया उसके अंदर ऐसे कई cases रेवीज करके चला गया और उसको रेवीज हो गया ये एक बात है लेकिन mortality rate ये इस तरह से होता है कि almost यानि के confirmed death 100% fatal दिया है रेवीज वर्चुली 100% fatal यानि कि हो गया तो फिर मत confirmed गया लेकिन रेवीज ना हो उसकी कोशिश होती है तो ये इतना serious मामला है और ये दिखिए कैरला की रिपोर्ट कि जिसके अंदर हम देखते हैं कि जब एक बच्चे को कुटे ने मार दिया एरिया के 11 साल का बच्चा था तो pack of dogs ने आकर के उसको मार दिया उसका कप्ल कर दिया बच्चे का कुटे ने तो फिर वो एरिया की लोगों को समझ में आया केरला की लोकल बडी ने सुप्रीम कोट को में पेटिशन फाइल की कि यह जो रिबिट डॉग्स होते हैं इनको यूथनाइस किया जाए याने इनको मारा जाए और आप वेस्टर्न कंट्रीज का फिगर्स देखो आपको अमेरिका में हर साल का फिगर मिलेंगे कि कई लाख कुटों को यूथनाइस किया जाता है मारा जाता है जब इस तरह की जो इंफेक्शन और प्रॉब्लम की बात होती है तो हम देखते हैं कि यह हो रहा है मैं नहीं कह रहा हूँ कि वो सब को छड़ जगा प्रॉब्लम की बास चीज़ें जो होती ही वो लोग रॉंग सेल्यूशन भी करते हैं हम उसके अंदर साथ मैं नहीं है लेकिन रेबिट जो डॉब्लम सीरियस होता है और ऐसे डॉब्लम जो स्प्रेड कर रहे हैं वो चीज़ उसको मारना इंसानों के लिए बहतर है रहमत है इसमें सारे लोग जब सफर हो दें उनको तकलीब हो रही है तो हमें सुचना चाहिए चीज़ चाइना की मिसाल देखिए चाइना ने ReВы केंपेंग, Anti-Re reminds campaign में 5,000 डॉक्स को उक्रिक किया सिर्फ एक سिटी के अंदर गले 5,000 डॉक्स को उक्रिक किया क्या हुआ था, 5 देख हुए थी 5 5 इनसानों की माद हुए उसके बाद में 5000 डॉक्स को, एक சी को जो लिबुट डॉक्स थे रिवीज को contain करने के लिए तो उनको कतल किया गया तो हम देखते हैं कि ये एक मिसाल है हमाई सामे मैंने कहा रहा हूँ सब चीज हर जगा सही है लेकिन ये भी एक चीज है हम सब के सामे अब आईए फिर हम देखते हैं कि इसलाम ने जब ये बाद बताए कि रिबिट में जूद कुदे हैं उनको कल करना है रिबिट कुदों को कल करना है तो क्या गलक आए बहिए इनसानों को तो बार में जाके research के जरीओ पता चला हा है, study के जरीओ पता चल रहा है कि रिबिट, कितनी खतरनाघ disease है, क्या problems होते है उसके fatality rate क्या है यह सारी बातें बाद में हम लोग पता चलिए उसी तरह जब इसलाम ने कहा कि कुटे का को घर में मत रखो वो हो रहेगा लिख करेगा जगा जगा पर जगा जगा पर लिख करेगा और बास कुटे जो होते हैं उसके अंदर से उनकी जो saliva जो राल होती है वो टपकती रहती है तो वो चीज़ पूरे घर में spread होगी तो वो मना जब किया गया और हम लोगों को बताया गया कि तुम्हें मना है तुम्हारे लिए तुम्हारे गुना तुम्हारी नेकिया एक पहाड के बराबर डेली कम होगी हाँ ये बात है कि हर किसी को infection नहीं होगा लेकिन जो होगा जिनको उनके लिए तकलीफ है एक avoidable problem है जिससे वो बच सकते थे और ये तो हमें इतना पता चला है और खितना कुछ है वो पता नहीं चला है जो ग्राजूरी पता चलेगा ये सब recent reports है जो reports हम देख रहे हैं ये आने हम पिछले 4-5 सालों में लोगों को पता चला है ऐसे cases सामने आए जो pinpoint किया जा सका कि ये case के अंदर ये कुद्धे की वज़ा से हुआ तो जाके हम इतना लंबा discussion भी आज करते है नहीं तो हम ये कहते हैं कि trust your creator अपने creator पे trust रखो देखो निशानिया देखो पुरान word of God है मुहमेद स्लासम अल्दा के सचे messenger है trust करो हम इतना ही बोलकर इस बात को खतम कर देखें लेकिन आज हमारे पास कुछ reports है ये भी शुरुआत है मेरा मान आगे और भी करीज सारी चीज़े है और कुछ reports के अंदर आया है किस तरह से जो कुटे के अंदर जो लुआब में जो बैक्टेरियल बैक्टेरियास होते है ऐसी medical reports available है जिसके अंदर आया है कि जब उससे मिट्टी के जरीए wash किया जाता है तो वो पुरी तरह से cleanse होती है और एक ऐसी चीज़ है जिसको cleanse करने के लिए ज़्यादा intense washing required है तो ये सारी चीज़ यहां पर है हम यह देख रहे हैं यह हम सब के सामने है अब मैं आपके उपर decision शोड़ता है के जो चीज़ को एहतरास के तौर पर पिश किया गया मुझे तो ऐसा लगता है यह एक ऐसे चीज़ है जो फिर से जिस मज़ब को आप बुरा बताने कुशिश कर रहे हैं वो मज़ब के हकानित और सचाई के proofs में से यह भी एक proof है यह भी एक proof है जो कोई भी इंसान देख सकता है समझ सकता है